Hello friends, welcome to to my channels. ये मेरी ब्लाउज़ का सेकंड पार्ट है। मैंने फर्स्ट पार्ट में cutting और stitching सिखाई थी आधी। <clears throat> सॉरी, इसमें मैं आपको फिटिंग लगाना, बाजू लगाना, गोल बाजू लगाऊंगी मैं। फिटिंग पहले लगा लूँगी, फिर गोल बाजू लगाऊंगी और पाइपिंग लगाना इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगी, इसलिए आप पूरा वीडियो देखें, फुल वीडियो देखें। अगर आपने मेरी फर्स्ट वीडियो नहीं देखी है तो आप फर्स्ट वीडियो भी देखें, क्योंकि फर्स्ट वीडियो में मैंने cutting और stitching दोनों सिखाई है। बहुत ही यूनिक cutting सिखाई है मैंने। ये बॉर्डर वाले पीस में, सादा वाले कपड़े में किस तरह से हम इस ब्लाउज़ को निकालें, बहुत ही आसान है। बहुत लोग होते हैं कि बॉर्डर को अलग निकाल के तब पीस निकालते हैं, लेकिन मैंने बॉर्डर समेत पीस निकाला है पीछे का। हमें पीछे अलग से बॉर्डर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसी बॉर्डर को मैंने अच्छी तरह से फिनिशिंग के साथ cutting करी है और बहुत ही अच्छा सिखाया है मैंने फर्स्ट पार्ट में। आप ज़रूर फर्स्ट पार्ट देखें और फुल वीडियो देखें, जिससे कि आपको सादे कपड़े में ब्लाउज़ निकालना और सिलाई करना पूरी तरह से आ जाए। फर्स्ट टाइम सीख रही हो सिलाई या फर्स्ट टाइम ब्लाउज़ cutting या stitching सीख रही हो इस तरह के, के तो आपको हंड्रेड परसेंट पूरी वीडियो देखने पर आएगा। ये मैंने और ये पट्टी काट cutting कर ली थी। देखो मैं इसको किस तरह से जॉइंट करूँगी मैं। देखो ऐसे नहीं जॉइंट करना है, और ये पट्टी जॉइंट करना सीखो। देखो इस तरह से आएंगी। हमको जॉइंट कैसे करना है, इससे अपोजिट जो कोने होते हैं उनको हमें उल्टा जॉइंट करना है। एक इधर कोना आएगा, एक उधर, अपोजिट कोने होंगे, यानी दोनों मैच को करेंगे तो वो बेकार आएगी। इस तरह से देखो सीधी पट्टी आनी चाहिए। सारी पट्टी इसमें इस तरह से ही जॉइंट करूँगी। cutting मैंने फर्स्ट बार में सिखा दी कि मैंने वो बहुत ही आसान तरीका सिखाया है मैंने कि और ये पट्टी को cutting कैसे करें और जल्दी cutting कैसे करें। ये नहीं कि एक एक करके पट्टी निकालें, डबल कपड़ा करके आराम से आप पट्टी निकाल सकती हैं, एक के ऊपर एक रखकर। और हमेशा पट्टी एक सी ही आनी चाहिए। अगर छोटी बड़ी पट्टी होगी तो आपकी पाइपिंग नहीं सही लगेगी, कहीं से मोटी कहीं से पतली, कहीं से मोटी कहीं से पतली ऐसी आएगी। इसलिए पट्टी को काटना एक सा ज़रूरी है। देखो इस तरह से मैं आगे से मोड़ूंगी इस पर। आहुकी की पट्टी लगाना, tira Patti लगाना, चुन्नट डालना, वो मैं सारा फर्स्ट पार्ट में बताया है <clears throat> इस ब्लाउज़ का। और ये सेकंड पार्ट है मेरे इस ब्लाउज़ का, क्योंकि अगर हम पूरा फुल बताते हैं तो वीडियो लॉन्ग हो जाती है, फिर आप स्किप करके देखते हैं। स्किप करने पर यानी आगे बढ़ा बढ़ा कर वीडियो देखने में समझ में नहीं आता है, फिर कहते हैं अरे यूट्यूब पे तो बेकार सिखा रहे हैं। बस यही कारण है कि मैंने इस ब्लाउज़ के एक ही ब्लाउज़ के दो पार्ट बनाए हैं, क्योंकि छोटी छोटी वीडियो बनाई है जिससे कि आप पूरा देखें और अच्छा सीखें। देखो मैंने लास्ट में आकर भी पूरा होने के बाद मैंने इसको फोल्ड कर दिया है, जिससे कि जब मेरी इसको फोल्ड करूँगी अंदर पाइपिंग की बनाऊँगी पट्टी को मैं, तो अच्छी फिनिशिंग आए। देखो सिंगल पट्टी लगाई है मैंने, डबल नहीं लगाई है। देखो किस तरह से फोल्ड करूँगी आगे पीछे से मैं, आप देखना, ध्यान से देखना किस तरह से फोल्ड कर रही हूँ, कितनी अच्छी फिनिशिंग आती है इस तरह से। देखो इस तरह से फोल्ड किया है मैंने और ऐसे अंदर की साइड मोड़ दिया है। ये इतना ही ऊपर रखना है, हमें ज़्यादा नहीं रखना है इससे, क्योंकि मैं त्रिपन करूँगी सुई धागे से। देखो कितनी पतली आ रही है। अगर हम मशीन से करते हैं तब भी हम इसी तरह से लगाते हैं, लेकिन जो मैंने फोल्ड किया है पट्टी वाला, थोड़ा सा इसको ज़्यादा करते हैं, थोड़ा सा ही ज़्यादा करते हैं जब हम मशीन से पाइपिंग यूज लगाते हैं। अगर हम तुरपन करते हैं तो कम यूज़ करते हैं, क्योंकि उसी पर हमें तुरपन करनी होती है फोल्ड करके ही। इस तरह से आप फोल्ड करती जाएंगी। और ये भी पट्टी को हमेशा ध्यान रखना, गले पे लगाएं तो नहीं खींचना चाहिए हमको, ना ही हम ब्लाउज़ का कपड़ा खींचेंगे और ना ही हमें पाइपिंग। देखो इस तरह से जो कपड़ा एक्स्ट्रा है ना, जो फालतू कपड़ा है उसको हम कटिंग कर देंगे। और ध्यान रखना बहुत ही आराम से अच्छी तरह से कटिंग करनी है अगर आप नई सिलाई सीख रहे हो तो। और आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो तो आप आराम से काट सकते हो। देखो इस तरह से मैंने फालतू कपड़ा काट दिया और इस तरह से मैं फोल्ड करके इस पर मैं तुरपन कर दूँगी। अब मैं इसमें फिटिंग लगाऊंगी, क्योंकि प्लेट्स, tira Patti वगैरह और आई हुक की पट्टी मेरी ऑलरेडी लग चुकी थी फर्स्ट पार्ट में, वीडियो के फर्स्ट पार्ट में। अब मेरा सेकंड पार्ट है, इसमें फिटिंग लगाऊंगी मैं। जो भी मेरी फिटिंग है उसके हिसाब से मैं चौथा हिस्सा कर लूँगी। आपकी कोई भी फिटिंग हो, ये नहीं चौंतीस छत्तीस का सिखा रही हूँ स्पेशल में, आपकी कोई भी फिटिंग हो उसका आप चौथा हिस्सा कर लें। अपर चेस्ट का यानी छाती से ऊपर होता है, एक छाती का जो लो चेस्ट बोलते हैं उसको, एक कमर का। ध्यान रखना ब्लाउज में हमेशा तीन ही नाप लिए जाते हैं। अपर चेस्ट का भी हंड्रेड परसेंट नाप लो, जो चेस्ट के ऊपर जो चेस्ट बगल वाला हिस्सा होता है, क्योंकि कभी-कभी इसमें हमें गड्ढा महसूस होता है तो ज़्यादा सिलाई लगानी पड़ती है, कम आता है। हमेशा अपर लिप, अपर चेस्ट और मेन चेस्ट में एक इंच और से ले के डेढ़ इंच तक ही अंतर आता है, इसलिए आपको तीनों ही नाप लेने हैं और तीनों ही नाप को आपको चौथा हिस्सा करना। देखो मैं दूसरे वाले पार्ट पर किस तरह से मैं फिटिंग का निशान लगाऊंगी। अब मुझे नापने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने जो सिलाई लगाई है उसको ही चौक से डार्क करके उस पर मैं छाप लूँगी और अच्छी तरह से उस पर सिलाई लगा दूँगी। अब मुझे नापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह से मैं सूट में करती हूँ, बहुत ही आसान तरीका से सिखाती हूँ मैं, इसलिए आप मेरी पूरी वीडियो को देखो कि कौन सा मेन मैसेज इसमें से निकल ना जाए, कि किस तरह से मैं फिटिंग का नाप लेके किस तरह से मैंने पेस्ट करके छाप के इसको करा है। वैसे ही मैं प्लेट का भी इसी तरह से प्लेट लगाई थी कि एक पार्ट पर लगा ली थी। अब देखो मेरी कमर में थोड़ा सा उन्नीस बीस था, तो मैंने क्या करा, फिटिंग में नहीं टाइट करा, मैंने पीछे वाली जो कमर में प्लेट्स लगाई थी उसमें टाइट करा है। बाई चांस कभी भी लूज होता है हमारा या टाइट होता है होता है तो हम पीछे से जो प्लेट्स लगाते हैं कमर में, वहाँ से हम लूज टाइट आराम से कर सकते हैं।
इसी तरह से मैं देखो फोल्ड करके इस तरह से प्लेट्स लगाई हैं। कॉटन वाला कपड़ा जो यूज़ वाले ब्लाउज़ में आप इसी तरह से प्लेट्स लगाएँ फोल्ड करके, जिससे कि हम आराम से लूज टाइट कर सकें। और मैं साड़ी वाले अस्तर वाले ब्लाउज़ में भी इसी तरह से लगाती हूँ प्लेट पीछे, जिससे कि आराम से हम टाइट लूज़ कर सकें। अब देखो ये बाजू है, बाजू की फिटिंग ले ली है मैंने, जो भी हमारी मोटाई है उसकी मैंने दो हिस्सा कर लिए हैं और जो बगल की है उसके भी दो हिस्सा कर लिए हैं। आप किसी भी नाप का इस तरह से बना सकते हैं। बाजू में दो हिस्सा कर लिए हैं मैंने, क्योंकि एक ही बाजू का नाप लेते हैं हम, इसलिए हम दो हिस्सा ले रहे हैं, मोटाई का और बगल का। मैंने ये निशान लगा लिए हैं। अब मैं ये देखो गोल बाजू किस तरह से लगा रही हूँ, आप ध्यान से देखना कि मैं ये गोल बाजू पहले मैंने एक बार फिटिंग लग, एक ही सिलाई लगाई है। उस सिलाई लगाने के बाद मैं पहले इसको नाप लूँगी, मेरी परफेक्ट है कि नहीं है गोलाई में, क्योंकि हम नहीं नापेंगे और लगाएंगे तो कहीं उन्नीस बीस होगा तो हमें फिर उधेड़ना पड़ेगा। इसलिए मैं एक बार ट्राई करती हूँ, नाप लेती हूँ इसको, इस तरह से देखो रखती हूँ इसको और गोल नाप लूँगी इसे मैं अच्छी तरह से, आराम से, नहीं खींचूँगी, ना ही बाजू के कपड़े को खींचना है मुझे और ना ही साड़ी ब्लाउज़ के पीस को खींचना है। थोड़ा सा उन्नीस आया था, यानी ज़्यादा था मेरा, तो इसलिए मैंने दूसरी सिलाई में उसको सेट कर लिया। अब जिससे कि मैं इसको बाजू लगाऊंगी गोल तो मेरा एकदम परफेक्ट आएगा और एक बार में मेरी बाजू सेट हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल को या मेरी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, ला, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और बेल बटन ज़रूर ध्यान ज़रूर ध्यान से दबाना, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम से टाइम पहुंच सके और लेटेस्ट सिलाई, लेटेस्ट डिज़ाइनर कपड़े आप सीख सकें। देखो इस तरह से फोल्ड करूँगी मैं, अपोजिट फोल्ड फोल्ड करना है कि ब्लाउज का जो पीस होता है उसको दूसरी साइड और जो बाजू का कपड़ा जो एक्स्ट्रा होता है उसको दूसरी साइड करते हैं, जिससे कि हमारी बगल में मोटा सा हमें महसूस ना हो। अगर आपको मेरे बताना सिखाना अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें और बेल बटन दबाकर ऑल पर सेलेक्ट करें सभी पर, जिससे कि हर एक वीडियो छोटी से बड़ी वीडियो आपके पास पहुंच सके मेरी और आप घर बैठे सीख सकें। बहुत ही अच्छा तरीका सिखाया है, बहुत आसान तरीका सिखाया है। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी है मेरी तो प्लीज़ फर्स्ट वीडियो ज़रूर देखना। मैंने बहुत ही अच्छी कटिंग और बहुत ही अच्छी प्लेट्स के निशान लगाना, प्लेट्स पे चुन्नट कैसे डालते हैं, किस तरह से डालते हैं, कौन सी पहली चुन्नट डालनी चाहिए, किस तरह से कपड़ा लेते हैं, सारा कुछ बताया मैंने फर्स्ट टाइम पे। गोल अगर नहीं आए तो गोल किस तरह से कटिंग करनी चाहिए गले में और क्या कैसे करनी चाहिए, वो सारा कुछ बताया है मैंने। बहुत ही आसान, आप अगर फर्स्ट टाइम देखोगी तो आप फर्स्ट टाइम में मेरी ये वीडियो मैं सीख ही जाओगी, आप हंड्रेड परसेंट सीख जाओगी ब्लाउज़ बनाना सादा। और मैंने बहुत सारे प्रिंस कटिंग्स, प्लेट्स लगाना, देखो मैं एक ऊपर जो लगा दूँगी पट्टी, जिससे कि यहाँ पे मैं चिट बटन लगाऊँगी। ये हंड्रेड परसेंट लगाएँ आप, किसी भी ब्लाउज़ में सिलो आप। बहुत इससे फ़ायदा होता है इस पट्टी से हमें। इसको स्टेप भी बोलते हैं, पट्टी भी लगा देते हैं। जब मैं इसको राउंड में मतलब डबल सिलाई करते टाइम पे ही इसको लगा दूँगी। और ध्यान रखना, जब भी आप आर्म होल को जो है डबल सिलाई लगाओ, डबल सिलाई से क्या होता है, हमें इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं पड़ती है और एकदम परफेक्ट सिलाई हो जाती है और परफेक्ट फिनिश फिनिशिंग आती है। एक हम मेन फिटिंग पे लगाते हैं और दूसरी में किनारे किनारे लगाती हूँ। जो भी एक्स्ट्रा फालतू कपड़ा होता है उसको मैं cutting कर देती हूँ, जिससे कि मेरी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आए। सामने वाले को, आपको, खुद को, हमको बहुत सुंदर लगे चीज़। फिनिशिंग और फिटिंग दो ही मेन चीज़ होती है सिलाई के अंदर और ये ही दो चीज़ हमें अच्छी तरह से आनी चाहिए। कितनी फिनिशिंग के साथ आई है, कोई झोल नहीं, कोई चुन्नट नहीं। देखो आगे भी पीछे भी दोनों तरफ़ देख सकते हो आप, ये नहीं कि मैं एक ही करके दिखा रही हूँ। देखो दोनों बाजू लग चुकी है मेरी, दोनों में मैंने स्टेप लगाई है। ये नहीं एक में लगानी, दोनों ही लगानी है। आपने वीडियो को देखा फुल को, thank you.